हेलो बच्चों, तो आज है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की किसके Pharmacognosy part-3, ठीक। तो दो पार्ट हम ऑलरेडी देख चुके हैं, दोनों पार्ट प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं। जिसको, जिसने अभी अभी रिसेंट ज्वाइन किया है उसकी जानकारी के लिए बता दूं कि सभी सब्जेक्ट के individual playlist subject wise channel पे अवेलेबल हैं। जितने भी पार्ट होते जा रहे हैं वो सारे पार्ट प्लेलिस्ट में डाल दिए जाते हैं, तो आप लोग एक तरफ से देख सकते हो, ठीक है। अभी समय है, अभी सारे सब्जेक्ट आप एक साथ देख सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि जैसे जैसे एग्ज़ाम का टाइम नज़दीक आएगा फिर सब्जेक्ट वाइज आपको किसका पहले है किसका इस तरह से एडजस्ट करना पड़ेगा, और फिर चीज़ें एक साथ जब ज़्यादा हो जाएंगी तो याद करना भी क्या एक एक पार्ट दे रहा हूँ, फिर इन्हीं पार्ट को मिक्स करना स्टार्ट कर दूंगा, फिर जो है आप लोगों को याद करने में काफ़ी समस्या होगी। तो सिलेबस बड़ा है इसीलिए ये पार्ट वाइज मैं बना रहा हूँ, है ना। तो सारे पार्ट जरूरी हैं, सब इंटरलिंक्ड हैं। हाँ, तो क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। फेनेंथ्रीन एल्कलॉइड, फेनेंथ्रीन एल्कलॉइड कौन सा भाई? फेनेंथ्रीन एल्कलॉइड मतलब जिसमें कि फेनेंथ्रीन की रिंग हो, उसका स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो उसमें फेनेंथ्रीन रिंग होगी, इसीलिए उसको फेनेंथ्रीन एल्कलॉइड बोलते हैं। तो मैं ये नहीं कहता कि आप लोग स्ट्रक्चर याद करो, लेकिन एटलीस्ट फेनेंथ्रीन रिंग में, फेनेंथ्रीन एल्कलॉइड में कौन-कौन से आते हैं ये देखना जरूरी है। वो भी अगर नहीं करना है तो एटलीस्ट जो मैंने MCQ में बताए हैं वो क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर याद कर लो। तो मॉर्फिन, कोडीन, थिबेन, इन तीनों का अगर आप केमिकल स्ट्रक्चर देखते हो तो उसमें फेनेंथ्रीन रिंग आपको मिलेगी, ठीक है, इसीलिए इसको फेनेंथ्रीन एल्कलॉइड बोला जाता है। पेपावरीन एल्कलॉइड is, पेपावरीन एल्कलॉइड कौन सा भाई? ट्रोपेन एल्कलॉइड है, आइसोक्विनोलिन एल्कलॉइड है, इंडोल एल्कलॉइड है, प्यूरिन एल्कलॉइड है। देखो मैं मानता हूँ कि सारे के सारे के स्ट्रक्चर या आपको न्यूक्लियस सब पॉसिबल नहीं है या रिंग पॉसिबल नहीं है कि आप याद कर पाओ, लेकिन फिर भी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो कि जितने मैं पढ़ा दे रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इंपॉर्टेंट समझ के ही क्वेश्चन बनाए गए हैं, तो एटलीस्ट ये जो है आपको ज़रूर याद होने चाहिए। एक बार में पढ़ोगे तो कन्फ्यूज़न होगा। जो आज सुबह पढ़ते हो उसी वीडियो को शाम को देखो और उसी को फिर सोने के बाद जब उठो नेक्स्ट डे मॉर्निंग, मॉर्निंग में भी देखो, और उसके बाद फिर शाम को एक कॉपी किताब लेके बैठो और मेरे आंसर बताने के पहले उसको टिक करना सीखो। अगर इस तरह से आप करोगे तभी एग्ज़ाम में, अदरवाइज एग्ज़ाम के प्रेशर में दिमाग काम नहीं करता है तो प-, प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो पेपावरीन एल्कलॉइड कौन सा? ट्रोपेन, आइसोक्विनोलिन, इंडोल एल्कलॉइड या प्यूरिन एल्कलॉइड। तो आइस-, पेपावरीन में आइसोक्विनोलिन की रिंग होती है, आइसोक्विनोलिन रिंग होती है, इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं? Isoquinoline alkaloid.
अब Cineole terpenoids present in volatile oil, cineole जो है किस वोलाटाइल ऑयल में प्रेजेंट रहता है? Caraway oil, peppermint oil, eucalyptus oil या जिंजर ऑयल। तो सिनियोल टर्पेनॉइड्स, टर्पेनॉइड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक, लेकिन उसमें से भी सेलेक्ट करके मैं किसी को नहीं बोलता कि जो मेरे चैनल से जुड़े हैं अब आप बुक उठा के देखो, लेकिन एटलीस्ट दिन भर में ये तो कर सकते हो भाई, एक डेढ़ महीने के लिए अनलिमिटेड वाला डेटा ऑन कर लो, क्योंकि अभी आपके एग्ज़ाम है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करनी है। तो एटलीस्ट क्या है कि वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा देखते रहो, जितना देखोगे, नहीं मन कर रहा देखने का चला के साइड में रख दो और वॉल्यूम बढ़ा दो, कान में तो सुनाई देगा, सुनाई देगा, क्योंकि मैं क्वेश्चन और आंसर दोनों बोलता हूँ तो उससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है, ठीक है। तो cineole terpenoids present in volatile oil, किसमें? Caraway oil, peppermint oil, eucalyptus oil या जिंजर ऑयल। तो सिनियोल टर्पेनॉइड्स यूकेलिप्टस ऑयल में प्रेजेंट होता है। यूकेलिप्टस ऑयल क्या वोलाटाइल ऑयल होता है और उसमें क्या होता है? सिनियोल टर्पेनॉइड्स, ठीक। Eugenol terpenoids present in volatile oil, eugenol terpenoid जो है किसमें प्रेजेंट होता है? Clove, sandalwood oil, fennel oil या कैरावे। तो यूजिनॉल टर्पेनॉइड जो है क्लोव में प्रेजेंट होता है। क्लोव का मेन केमिकल कंस्टिट्यूएंट भी होता है यूजिनॉल, ठीक। तो हमारा ऑप्शन ए सही है। अब Vitali Morin, Vitali Morin reaction is a chemical test for, किसके लिए ये केमिकल टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, जिसको क्या बोलते हैं? विटाली मोरिन रिएक्शन, ग्लाइकोसाइड के लिए, ट्रोपेन एल्कलॉइड के लिए, शुगर के लिए या एंटी ट्यूमर्स के लिए। तो जाहिर सी बात है कि विटाली मोरिन जो है वो भी एक तरह के ट्रोपेन एल्कलॉइड्स के केमिकल टेस्ट होते हैं, ठीक है। किसके लिए परफॉर्म किया जाता है? ट्रोपेन एल्कलॉइड के लिए। कौन सी रिएक्शन? विटाली मोरिन रिएक्शन, ठीक है। Scopolamine is the chemical constituent of, देखो इस तरह से क्वेश्चन देखो, अभी आपसे पूछ लिया अर्जुना का भाई केमिकल कंस्टिट्यूएंट बताओ, डिजिटलिस का बताओ, सतावर का बताओ, धतूरा का बताओ, तो याद रखें आपने, है ना, जो भी पढ़े हुए हैं बच्चे साल भर उन सबको याद होगा। लेकिन MCQ कैसे पूछा जाएगा? केमिकल कंस्टिट्यूएंट पूछ लिया जाएगा और चार दे दिए, बताओ भाई किसमें है। स्कोपोलामिन किसका केमिकल कंस्टिट्यूएंट है बताओ। देखो ऐसे में कंफ्यूजन होता है कि नहीं। तो अर्जुना, डिजिटलिस, सतावर या धतूरा, तो स्कोपोलामिन मेन कंस्टिट्यूएंट होता है किसका? धतूरा का, यानी कि डी ऑप्शन सही है। Ashwagandha is also known as, ashwagandha के सिनोनियम्स काफ़ी हैं, मीन्स उसको और किस नाम से, एस एस गैंड के नाम से, विदानिया रूट्स के नाम से, और इसको और क्या इंडियन जिनसेंग भी बोलते हैं। तो अश्वगंधा को एसगैंड, विदानिया रूट्स, इंडियन जिनसेंग, ये सारे सारे क्या हैं? अश्वगंधा के सिनोनियम्स हैं, अदर नेम्स हैं, है ना। या अब माहुंग, माहुंग is also known as, माहुंग भाई किसको बोलते हैं? एलोए, गुग्गुल, इफेड्रा या टोलू बालसम। तो माहुंग बोलते हैं हम इफेड्रा को। माहुंग नाम पड़ा क्योंकि मेन जियोग्राफिकल कल्टीवेशन जो इफेड्रा का है वो कहाँ पे है? बेसिकली चाइनीज एरिया में सबसे ज़्यादा है, इसीलिए इसको वहाँ पे क्या बोलते हैं इफेड्रा को? माहुंग। Okay, chemical constituent of opium, opium का मेन केमिकल कंस्टिट्यूएंट क्या है? कोडीन, हेरोइन, नार्सिन। तो जाहिर सी बात ओपियम है, नारकोटिक एल्कलॉइड्स है, तो कोडीन हो, हेरोइन हो, नार्सिन, ये सब नारकोटिक्स हैं, यानी कि ये सारे के सारे क्या हैं? Chemical constituent of opium. Cannabis also known as, cannabis को क्या बोलते हैं भाई? कैनाबिस को अपने यहाँ बोलते हैं गांजा, इंडियन हेम्प, मैरीहुआना, ये क्या है? नाम है। अगर सिंपल पूछ लिया जाए मैरीहुआना की फैमिली बताओ या गांजा का केमिकल कंस्टिट्यूएंट बताओ, मैरीहुआना का केमिकल कंस्टिट्यूएंट बताओ, तो कैनाबिस से आता है तो आपको याद हो जाता है तुरंत। क्यों? क्योंकि आपने रट रखा है उसको। लेकिन मैरीहुआना का पूछ लिया जाए तो कन्फ्यूज़न होगा, क्योंकि इस तरीके से पढ़ाई नहीं करी हमने कि हमें ऑब्जेक्टिव देना है, क्योंकि साल भर तो अभी डिसाइड था नहीं, लेकिन अभी क्या है लास्ट मोमेंट पे आपको ऐसी ही पैटर्न पे पढ़ाई करनी पड़ेगी, राइट, क्योंकि वो कहीं से कुछ भी उठा सकते हैं। तो कैनबिस के और क्या क्या नाम है? गांजा, इंडियन हेम्प और मैरीहुआना, ठीक है। Crow fig is also known as, crow fig किसे बोलते हैं भाई? नक्स वोमिका, धतूरा, विनका या कैनबिस। तो crow fig is also known as nux vomica का दूसरा नाम होता है क्रोफिग, क्रोफिग बोलते हैं। Chemical constituent of nux vomica क्या है भाई? स्ट्राइकनिन, ब्रूसिन, वोमिसिन या ऑल। तो नक्स वोमिका के ये क्या हैं केमिकल कंस्टिट्यूएंट? कौन कौन से? स्ट्राइकनिन, ब्रूसिन, वोमिसिन, ठीक, याद रखना इनको, क्योंकि मैंने तो सारे बता दिए। मैंने क्या कहा, ये अभी क्या इंफॉर्मेटिव राउंड चल रहा है, MCQ के साथ इंफॉर्मेशन शेयर की जा रही है। उसके बाद क्वेश्चनेबल राउंड स्टार्ट होगा, मीन्स फिर घुमाने वाला काम। फिर ये थोड़ी रहेगा कि स्ट्राइकनिन, ब्रूसिन, वोमिसिन सारे दे दिया और आपने all of the above question tick कर दिए। वसाका लीव्स, वसाका को देखो, इसीलिए मैंने क्या बोला कि ये इंफॉर्मेटिव भी है। तो वसाका लीफ को क्या बोलते हैं भाई? एडाटोडा, उसका जो है दूसरा नाम होता है कि एडाटोडा भी वसाका लीव्स को बोलते हैं। कैसी होती है? एंटी लेप्रोटिक होती है, एंटी टसी होती है, एंटी मलेरियल होता है या ऑक्सीटोसिस होती है। तो vasaka leaves under the comes under the category of antitussive. जब आप सिलेबस देखते हो तो सिलेबस में भी देखो लिखा हुआ है वसाका को, वसाका किसमें? एंटी टसिव कैटेगरी में। तो सबसे पहले तो आप लोग अपना अपना सिलेबस रट लो कि कौन सी आपकी हर्बल ड्रग किस कैटेगरी में दी गई है, क्योंकि एक आधा क्वेश्चन तो सिलेबस से सीधे मिल जाएगा आपको, ठीक।
Nutmeg is also known as, अब नटमेग को क्या बोलते हैं? मेरेस्टिका, मेरेस्टिसिन पाया जाता है इसमें, जायफल इसी को बोलते हैं नटमेग को, और नक्स मोस्चेटा या मोचेटा जो भी बोल लो या साइलेंट कर लो, तो जो भी अपने अपनी लैंग्वेज में है वो आप लोग प्रोनाउंशिएट कर सकते हो ना। तो नटमेग जो है मेरेस्टिका, जायफल और नक्स मोस्चेटा, इसका क्या है, इसके सिनोनियम्स हैं, अदर नेम्स हैं, इनको इस नाम से भी जाना जाता है। जैसे हम लोग नटमेग ने यूजुअली क्या जायफल बोलते हैं ना, कुछ लोग मेरेस्टिका बोलते होंगे, और कुछ जियोग्राफिकल रीजन होंगे जहाँ नक्स मोस्चेटा बोला जाता होगा, इसीलिए इसके निकनेम पड़ गए। Chemical constituent of eugenol found in, अब यूजिनॉल जो है ये किसमें किसमें पाया जाता है? क्लोव, सिनेमन, तुलसी या सभी। तो क्लोव अभी हमने देखा था, क्लोव का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट ही यूजिनॉल होता है। सिनेमन में भी पाया जाता है यूजिनॉल। तुलसी में 70% केमिकल कंस्टिट्यूएंट यूजिनॉल का होता है। जिंजर की बात कर लिया, जिंजर में यूजिनॉल पाया जाता है। तो मीन्स बहुत सारे ऐसे हैं, तो इस तरह से भी क्वेश्चन पुट हो सकता है आपका। अब फेरुलिक एसिड फाउंड इन, किसमें होता है भाई ferulic acid found in? Asafoetida, devil's dung, हींग या ऑल। तो ferulic acid is found in asafoetida, devil's dung और हींग, ये सब क्या है, एसाफोइटिडा के सिनोनियम्स हैं, राइट। तो एसाफोइटिडा को ही डेविल्स डंग और हींग बोलते हैं, जिसमें क्या होता है केमिकल कंस्टिट्यूएंट, फेरुलिक एसिड। अब अगर transverse section of clove is treated with, means clove का अगर टीएस काटा जाए, ट्रांसवर्स सेक्शन काटा जाए और उसको ट्रीट किया जाए स्ट्रॉन्ग पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ, तो भाई और क्या ऑब्जर्व होगा अपने को? Needle shaped crystal of potassium eugenate, needle shaped crystal of potassium myristicin observed, needle shaped crystal of ferulic eugenate observed या नन। सिंपल सी बात है कि क्लोव का मेन कंस्टिट्यूएंट क्या होता है? यूजिनॉल। तो यूजिनॉल की रिएक्शन होगी किसके साथ? पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ, और क्या बना लेगा? Potassium eugenate. It means हमारा आंसर कौन सा करेक्ट हुआ अगर हम टीएस काटते हैं क्लोव का? Needle shaped crystal of potassium eugenate observe, right. तो ए आंसर हमारा सही होगा। अब black catechu is also known as, black catechu को क्या क्या बोलते हैं भाई? कच, कत्था, खादिर या ऑल। तो ब्लैक कटेचू के सिनोनियम्स हैं क्या? कच, कत्था और खादिर, यानी डी ऑप्शन हमारा सही है।
यूज ऑफ हायोसाइमस, हायोसाइमस का क्या यूज है भाई? परगेटिव होता है, relieve the spasm of urinary tract होता है, एंटी एस्थमेटिक की तरह यूज़ किया जाता है और एंटी स्पाज्मोटिक की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है हायोसाइमस। जब आप लोगों ने हायोसाइमस पढ़ा होगा तो उसके यूज़ में जाके देखिए, परगेटिव की तरह यूज़ होता है, रिलीव इन स्पाज्म मीन्स किसी को यूरिन में प्रॉब्लम हो रही, पेन हो रहा है तो उसके लिए भी इस यूज़फुल होता है। किसी को अस्थमा है तो एंटी अस्थमेटिक की तरह, किसी का पेट खराब है तो एंटी पेट में दर्द है एंटी स्पाज्मोटिक की तरह भी ये काम करता है। यानी ये सारे के सारे क्या हैं, यूज़ ऑफ हायोसाइमस। देखो ये पैटर्न बता रहा हूँ, इस पैटर्न से पढ़ाई करने का तरीका आप बदलो, इस तरीके से पढ़ना शुरू करो। जैसे सर्पगंधा is also known as, सर्पगंधा को आप लोग क्या बोलो भाई, यूजुअली क्या होता है जब हमें सब्जेक्टिव पढ़ना होता है तो अब हम क्या करते हैं, सर्पगंधा सपोज पढ़ना है, ठीक, राउल्फिया उठा लिया हमने केवल, है ना, राउल्फिया का एक नाम क्या है भाई, सर्पगंधा, बस खत्म। बाकी के क्या नाम उनसे कोई लेना देना नहीं हमारा, कि उसको स्नेक रूट भी बोलते हैं, उसको छोटा चांद भी बोलते हैं, कुछ भी बोले हमें कोई मतलब नहीं, एक आधा नाम क्यों, क्योंकि भाई हमको भाई नाम है और सिनोनियम्स है, बायोलॉजिकल सोर्स हमको मालूम होना चाहिए, हमको क्या मतलब कितने सारे नाम से उसको जाना जाता है। लेकिन अब MCQ में क्वेश्चन तो ऐसे ही पुट होते हैं भाई, कोई बहुत बड़े ब्रिलियंट लोग तो क्वेश्चन प्लॉट करने आ नहीं रहे हैं, हमारे आपके जैसे ही लोग क्वेश्चन बना के देंगे उनको और वो लोग क्वेश्चन पुट कर देंगे, तो क्या करेंगे लोग, कौन इतना पेन लेगा कि माइक्रोस्कोपी के अंदर में घुस जाएगा। जो आसान आसान से हैं, मैं नहीं कहता माइक्रोस्कोपी से नहीं पूछा जाएगा, मीन्स क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाएंगे, लेकिन ऐसे क्वेश्चन की तादाद आप जब भी है तो आप खुद सोचो अपने आप को कि आप जो है सपोज करो एग्जामिनर हो, आपको क्वेश्चन पेपर बनाना तो आप कैसे बनाओगे, वो तरीका सोचो तो क्वेश्चन आपको सटीक बनेगा, है ना। तो सर्पगंधा को और क्या मैंने पहले बताया, स्नेक रूट भी बोलते हैं, छोटा चांद भी बोलते हैं और राउल्फिया भी बोलते हैं, यानी राउल्फिया को ही सर्पगंधा बोलते हैं। एल्कोलॉइड प्रेजेंट इन राउल्फिया, अब राउल्फिया में कौन सा एल्कोलॉइड होता है, रिजर्पिन भी होता है, एजामेलिन भी होता है और योहिम, योहिम्बिन भी होता है। तो रिजर्पिन, एजामेलिन और योहिम्बिन ये क्या है, alkaloids present in Rauwolfia. Okay, tulsi, tulsi को क्या बोलते हैं, होली बेसिल, क्या बोलते हैं, होली बेसिल। और इसका बायोलॉजिकल नाम या बॉटनिकल नेम क्या है, ओसिमियम सैंक्टम, ओस्मियम सैंक्टम इसको बोलते हैं। बिलोंग्स टू फैमिली, भाई होल, देखो तुलसी बता दिया, तुलसी का सिनोनियम होली बेसिल बोलते हैं, इसका बॉटनिकल नेम ओस, ओस्मियम सैंक्टम बोलते हैं, ठीक। मीन्स तुलसी की सारी चीज़ें देखो यहीं क्लियर हो गई। अब बिलोंग्स टू किस फैमिली, कौन सी फैमिली होता है भाई, एकेंथेसी होता है, एम्बलीफेरी होता है, लेबिएटी होता है, नन होता है। तो तुलसी या होली बेसिल या Ocimum sanctum belongs to family Labiatae. कौन सी फैमिली होती है इसकी, लेबिएटी फैमिली से ये बिलोंग करती है ना।
अब lanolin is also use also called as, lanolin को क्या बोलते हैं? ये आप, ये क्वेश्चन आपका एज इट इज आपके सेकेंड ईयर वालों के एग्जाम में आया था लेनोलिन। तो lanolin is also called as hydrous wool भी बोलते हैं इसको, और एडेप्स लैनी भी बोलते हैं। हाइड्रस वूल और एडेप्स लैनी, ए एंड बी यानी सी ऑप्शन हमारा सही। लेनोलिन को हाइड्रस वूल भी बोलते हैं और एडेप्स लैनी भी बोलते हैं या लेनी बोलते हैं। अब लेनोलिन इज यूज्ड एज, किस तरह यूज किया जाता है? फैट एब्जॉर्बेबल ऑइंटमेंट बेस होता है ये, ओलिजीनस ऑइंटमेंट बेस होता है या वाटर एब्जॉर्बेबल ऑइंटमेंट बेस होता है। तो लेनोलिन को यूज किया जाता है as a water absorbable ointment base. ठीक। अब स्टेन, अगर टीएस काटा गया आपकी बार किसका? नक्स वोमिका का, विद ट्रीट किसके साथ किया? Ammonium vanadate and sulphuric acid के साथ अगर ट्रीट किया गया तो नक्स वोमिका का टीएस काटा गया ट्रांसवर्स सेक्शन, और स्टेन किससे किया गया? Ammonium vanadate and sulphuric acid. तो जो इंडोस्पर्मिक सेल्स होती हैं वो किस कलर की हो जाती हैं? पर्पल कलर की हो जाती हैं। कैसे हो जाती हैं? पर्पल कलर की हो जाती हैं। तो ये किस, ये कैसा टेस्ट है, मतलब क्या बताता है, क्यों ये पर्पल हो जाती हैं, किसकी वजह से हो जाती हैं? अगर टीएस आपने नक्स वोमिका का काटा और स्टीन किया ammonia vanadate and sulphuric acid से, तो इंडोस्पर्मिक सेल्स जो हैं वो पर्पल कलर की हो जाती हैं। ये क्या बताती हैं कि क्या प्रेजेंट है? यूजिनॉल, मिकोनिक एसिड, इफेड्रिन या स्ट्राइकनिन। बच्चों नक्स वोमिका का जब टीएस काटोगे आप और अमोनिया वेनेडेट और सल्फ्यूरिक एसिड के साथ अगर आप ट्रीट करते हो या स्टेन करते हो तो इंडोस्पर्मिक सेल्स पर्पल हो जाती है due to presence of strychnine. Okay, तो इसी के साथ आपके 25 क्वेश्चन पूरे हुए। हो सकता है कि शाम तक आपको एक वीडियो और प्रोवाइड कर दूं। Okay, bye.